व्रत में डोसा मिल जाए खाने को, मसाला डोसा। जी हाँ मैं हूँ मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. आज हम बनाएँगे सिर्फ़ पाँच मिनट में, जी हाँ बिना झंझट, बिना किसी स्पेशल तैयारी के झटपट से हम डोसे बनाएँगे व्रत वाले। अगर आप पहली बार भी बनाएँगे ना तो भी आपसे बिल्कुल बढ़िया क्रिस्पी बनेंगे। बीच में कुछ मसाले आलू बन रही हूँ मैं। तो कैसे बनाए मैंने आलू और कैसे बनाए ये मैंने क्रिस्पी डोसा, ज़्यादा नहीं करते। डोसा बनाने के लिए इस्तेमाल करें व्रत में खाया जाने वाला सिंघाड़े का आटा। इस तरह से पैकेट में मिलता है, खुला मिलता है, जैसा मिलता है लीजिए। और यह व्रत में खाए जाने वाले चावल, जिसे कोई स्वांग के चावल कहते हैं, कोई शमा के चावल कहते हैं, कोई सामक चावल कहते हैं, ये बड़े इजीली मिल जाते हैं व्रत के चावल के नाम से भी। तो ये लेंगे, थोड़े व्रत के चावल लेंगे, थोड़ा व्रत का आटा, यानी कि सिंघाड़े का आटा ले रहे हैं और साबूदाना चाहिए होगा बहुत थोड़ा सा, इससे थोड़ा लेसला मतलब स्टिकीनेस आ जाती है, ये भी ऐड करेंगे। तो मैं ले रही हूँ दो बड़े चम्मच, यानी डेजर्ट स्पून के करीब से आप हिसाब लगा सकते हैं, दो बड़े चम्मच मैंने लिए हैं चावल। आपके पास अगर चावल का आटा है, व्रत वाले चावल का आटा है तो ले लीजिए, नहीं तो जनरली इतना ईजिली नहीं मिलता तो मैं घर पर ही मिक्सी में पीस लेती हूँ। तो चावल मैंने डाल दिए हैं मिक्सी में पीसने के लिए और साथ ही साबूदाना डाल रही हूँ। तो साबूदाना और चावल को हम एक साथ पीस लेते हैं। तो चार बड़े चम्मच आप समझ लीजिए चावल हैं और दो छोटे चम्मच मैंने साबूदाना ऐड किया है। इसे मिक्सी में जितना बारीक आपकी मिक्सी पीसती है उतना बारीक इसका आटा बना लीजिए, पीस लीजिए। तो देखिए इस तरीके से मैंने दोनों ही इंग्रेडिएंट्स को बारीक पीस लिया है। अब हम बैटर बनाएँगे डोसे के लिए। तो ये देखिए दोनों चीज़ों को आप किसी बर्तन में निकाल लीजिए और उसमें सिंघाड़े का आटा ऐड करेंगे। सिंघाड़े के आटे से बाइंडिंग होगी, थोड़ा टेक्सचर अच्छा रहेगा, एक बॉडी मिलेगी डोसे को, बिखरेगा नहीं, टूटेगा नहीं। तो मैं इसमें सिंघाड़े का आटा डाल रही हूँ। सिंघाड़े का आटा बहुत जल्दी सूख जाता है, इससे डोसा क्रिस्पी भी बनेगा। तो साथ ही ये सेंधा नमक है, जो आप नमक खाते हैं व्रत में वो ऐड कीजिए। तो मैंने सिंघाड़े का आटा इसमें दो खाने के चम्मच ऐड किया है। तो सभी इंग्रेडिएंट्स को मैंने मिक्स किया और अब मैं इसमें दही डाल रही हूँ, दो चम्मच दही डाल रहे हैं। दही आप न डालना चाहें तो ना डालिए, डोसा तब भी बन जाता है। दही से क्या है, थोड़ा टेस्ट थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा, इसलिए दही डालिए। अगर आप दही नहीं रखी घर में तो बगैर दही के भी खाली पानी से बैटर बना सकते हैं। तो मैंने दो चम्मच दही डाली है थोड़ी सी और अब मैं पानी डालकर इसमें नॉर्मल सादा पानी है ये ऐड करूँगी और पतला बैटर बना लूँगी। पानी ऐड कीजिए और अच्छे से मिक्स कीजिए और कोई लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छे से मिक्स कीजिए और एक पतला सा बैटर बनाइए, जैसे कि लस्सी या बटर मिल्क होता है वैसा बैटर है। जैसे चीले के लिए बैटर बनाते हैं वो गाढ़ा रहेगा तो इसे पतला बनाना है और इसे हमने ज़्यादा देर तक सोक करके नहीं रखना है तो हमारे जो हमारे डोसे अच्छे नहीं बनेंगे। पाँच से सात मिनट काफ़ी है। तो अब मैं इसे ढक कर रख रही हूँ पाँच मिनट के लिए ताकि जो चावल है फूल जाए इसमें। तो देखिए पिछले पाँच मिनट से हमारा बैटर जो था रेस्ट कर रहा था और आप देख सकते हैं ये रेडी है और जो नीचे के चावल भारी होकर बैठ गए और ऊपर पतला पतला बैटर है। अब हम इसे मिक्स करके एक सार कर लेते हैं और ये हमारा जो बिल्कुल पतला बैटर, इतनी रनी कंसिस्टेंसी का आप बनाइए और ये डोसा बनाने के लिए रेडी है। जैसे कि हम रवा डोसा बनाते हैं ना, कुछ कुछ वैसा ही है बनाने में। तो एक तरफ तवा गर्म करते हैं और गर्मा गर्म तवे पर हम बैटर डालकर डोसे बनाते हैं।
नॉन स्टिक पैन लीजिए, उसे अच्छे से गर्म कीजिए, आंच को मीडियम कर लीजिए। और इस पर थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ मैं ब्रश से। और अब क्या करते हैं, जो हमारा डोसे का बैटर है, इसे फिर से एक बार मिक्स करते हैं, एक सार करते हैं और फिर इसे टपकाना शुरू करते हैं गर्मा गर्म तवे पर। आप इसे फैलाइएगा नहीं, जैसे जैसे आप तवे पर टपकाएँगे, क्योंकि बहुत पतला बैटर है, जलेगा नहीं, इसमें खूब सारा पानी है। और बस आप इसे राउंड जितना हो सकता है उतना कोशिश कीजिए बनाने की और फैलाइए नहीं, बस टपकाते रहिए। ये अपने आप क्या है, ये जमकर सेट होता रहेगा, पानी इवेपोरेट होकर चला जाएगा और हमारे डोसे का बैटर अच्छे से क्रिस्पी जो है तले पर अच्छे से पकता रहेगा। बस इसे देखिए मैं जितना राउंड बना सकती हूँ बनाने की कोशिश कर रही हूँ और इसे अच्छे से हम क्रिस्पी सेकेंगे। आप इसे अच्छे से जैसे राउंड बना सकते हैं बनाइए। देखिए मैंने तो बना लिया है। डोसा हमारा सिकना स्टार्ट हो गया है। आंच को मैंने मीडियम रखा हुआ है, बीच बीच में आप आंच को बढ़ा भी सकते हैं और ऊपर तेल आप ब्रश से या चम्मच की हेल्प से लगाइए। डोसे को अच्छे से सिकने दीजिए। देखिए मैंने अभी आंच को कम किया हुआ था, अब मैंने फिर से तेज कर दिया। और आप देख रहे हैं जब तक कच्चा रहेगा ना डोसा तो ये चिपका रहेगा तले पर। जब ये पक जाएगा तो आराम से छूट जाएगा, आप ज़बरदस्ती मत पलटने की कोशिश कीजिए। ऊपर ऊपर से थोड़ा थोड़ा ब्राउनिंग इफेक्ट नजर आ रहा है मुझे, जो जैसे कि नीचे सिक गया है। आप देखिए फटाफट से डोसा हमारा पक गया था, मैंने इसे पलट दिया और दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा सेक लेती हूँ। आप स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा थोड़ा दबाकर इसे क्रिस्पी कर सकते हैं। जहाँ जहाँ से आपको लग रहा है कच्चा है वहाँ वहाँ तक आप इसे घुमाकर अच्छे से क्रिस्पी सेक लीजिए। हमारा डोसा जो है दोनों तरफ से पक गया। अब इसे पलट कर इसमें हम स्टफिंग करेंगे, क्योंकि हम बना रहे हैं ना मसाला डोसा, तो इसमें मसाला भरेंगे। मैंने आलू का मसाला बना रखा है, बहुत ही ईजी होता है मसाला बनाना। तो चलिए मैं बताती हूँ मैंने कैसे बनाया। व्रत वाला मसाला मिक्सचर बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा पैन में तेल लिया, उसमें हींग, जीरा, थोड़ी सी हरी मिर्च और कड़ी पत्ते ऐड कर रही हूँ। अगर आप राई भी खाते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। इसे एक मिनट पकाते हैं। आप थोड़ी सी मूंगफली क्रंचीनेस के लिए ऐड कर रही हूँ, कच्ची मूंगफली, इसे भी साथ ही सेक लेंगे। इससे क्या होगा, थोड़ा क्रंचीनेस आएगी, टेस्ट अच्छा आएगा। और मूंगफली सिक जाए तो मैंने इसमें उबले आलू रखे हुए थे। देखिए आप व्रत रखते हैं घर में तो आलू बहुत ही काम आते हैं, तो फ्रिज में हमेशा आलू उबले हुए रखेंगे तो आपको बहुत ईजी रहेगा। आप बहुत सारी रेसिपीज़ उबले आलू से बना सकते हैं। तो अब मैंने उबले आलू डाल दिए, इसे रफली मैश किया था और आमचूर पाउडर नमक भी ऐड किया है। ज़्यादा स्पाइसी नहीं रखना है। हल्दी अगर आप खाते हैं व्रत में हल्दी ऐड कीजिए, सब चीज़ों को मिक्स कीजिए। सिर्फ नमक आमचूर के साथ मैंने ये बढ़िया सा आलू मसाला मिक्सचर बना लिया है और तीखेपन के लिए थोड़ी हरी मिर्च ऐड की थी। ये तो बन के रेडी हो गया। मिक्सचर को पहले से बनाकर रखिए और इसे अपने मसाला डोसा में चलिए स्टफ़ कर देते हैं। हमारा डोसा देखने में बहुत ही क्रिस्पी लग रहा है और मसाला आलू के साथ और मज़ा आएगा खाने में। डोसे को फोल्ड कीजिए, क्रिस्पी डोसे को गर्मा गर्म सर्व कीजिए। देखिए इसे मैं फोल्ड भी कर देती हूँ।
तो देखिए झटपट वाला बढ़िया सा मसाला डोसा, वो भी व्रत वाला, बिना किसी मुश्किल के बन के रेडी है। बस सोचना नहीं है, इसे बनाना है फटाफट से और सर्व करना है। आप इसे चटनी के साथ सर्व कीजिए। आप व्रत वाली चटनी भी बनाकर रख सकते हैं फ्रिज में। इमली की चटनी खाते हैं तो उसके साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों गर्मा गर्म क्रिस्पी मसाला डोसा व्रत वाला, जैसे कि मैंने कहा था ना, बिना झंझट के पाँच मिनट में बन जाएगा, तो बन के रेडी हो गया। इसे मैं हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। और देखिए इसमें मसाला आलू भरे हैं। और अगर आपको लग रहा है आलू उबले नहीं रखे लेकिन आपका डोसा खाने का मन है तो सोच क्या नहीं है, आप बिना मसाला, क्योंकि प्लेन डोसा भी तो खाते हैं ना, तो आप प्लेन डोसा बना दीजिए। एक दूसरा डोसा मैंने प्लेन बना के रखा हुआ है, इसे दही के साथ खाइए, चटनी के साथ, जैसे अच्छा लगे खाइए। पक्का पता है आपको वीडियो अच्छा लगेगा। तो वीडियो देखने के लिए भी शुक्रिया आपका।